कि नमस्कार मैं नवल कुषूर नीरोथेरेपिस्ट नीरोथेरपी का मानना है और नीरोथेरपी जानतीब II है जब आपकी नाभी गर्वड होगी तो व्यक्ति को सारुरिक और मानसिक दोनों तड़की की बिमारियां आ सकती है सारीक का मतलब है कि आपको कमर दर्द हो सकता है पेट में दिक्कत आ सकती है कॉस्टिपेशन हो सकता है लूज मोशन हो सकता है सरीर में दुखन हो सकती है सरीर में भारी पन हो सकता है काम करने के लिए एनरजी नहीं खीलोगी और मानसिक बिमारियों में जब ये लंबे समय तक बनी रहेगी तो आप डिप्रेशन, एंजाइटी या आप इन सोगनिया के सिकार हो सकते हैं क्योंकि कोई भी बिमारी जब लंबे समय तक आपके शरीक अंदर रहती हैं तो वो आपको मानसिक तौर पर बिमार बनाती हैं तो नाभी भी आपको सारिक और मानसिक तौर पर बिमार बना सकती हैं, कर सकती हैं तो समय रहते हमें नाभी का उपचार करना चाहिए नहीं तो दीरे दीरे करकर आपकी जिन्दगी खराब कर सकती है ऐसा हमारे पेशन्टों ने बहुत बार हमें फीड़एक दिया है मैं सीरीज बना रहा हूँ ना भी उपर जाएगी तो क्या होगा ना भी नीचे जाएगी तो क्या होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो अपने शोशल मीडिया प्लेटफॉम पर भी इनको शेयर करकर लोगों की मदद कर सकते हैं जो आज ना भी की समस्था से परेशान है ना भी जब राई साट में जाएगी तो क्या होगा तो मैं आपको इसका थोड़ सा सिंपल आपको डियाग्नोस बताता हूँ कि क्या कैसें डियाग्नोस करेंगे जैसे ना भी अगर हम चेक कर रहे हैं तो सारी उंग्लिया में आकर यहाँ ना भी को चेक करिए ना भी सीधे तरफ जाएगी तो यहनगी ना भी इस डियरेक्शन में जाएगी यह जो डियरेक्शन है हमारे बहुत महत्तपून ओर्गन की है जिसको हम लिवर कहते हैं लिवर के इस महत्तपून लोकेशन को हमें ध्यान रखना है कि नाभी जब यहाँ जाएगी यह हमारा ascending colon है यह हमारा ascending colon है तो नाभी जब यहाँ खिसकेगी तो आपको water motion हो सकते हैं loose motion हो सकते हैं decentry हो सकते हैं बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगी, आप ये पेक में गुल-गुल-गुलisiert होगी, तो गुल-गुल भी इसी जगा पर होगी जब नाभी सेहजी तरफ जाएगी, और आपको गुल-गुल के सात में मशन आएगी जैसे पेट में कई आपने देखा होगा एक तो लूज मोशन है एक है कि एकदम से आवाज होती है आपको फ्तुल भागना पड़ता है तो वो जो है वो नाभी जब राई सेट में जाएगी तो ये दिक्कत हो सकती है हमें करना क्या है मैंने बहुत सारी वीडियो में आपको ब पर वापस लाईए तो रखीचिए पर खीचिए जब खीचने के बार पंद्र सोले बार करने के बार यहां पर जब नाभी आ जाये तो चारहतर की मास केशे को पकड़ कर आपने पकड़ना है और उपर की तरफ छे सिपने का होड़ करना है एक दो तीन चार पाँच छे इस दो तीन चार पंच छे तो जब आप यह तीन बार कर लेंगे इसके बार में ध्यान करना है जब नाभी इधर है तो हमने यह पैर उठाना है यहां पर रखना है थाई के उपर और यहां से पूरा प्रेशर देना है पूरा प्रेशर देना है जब आप यह प्रेशर देखेंगे यह पैर जितना उपर जाएगा, जितना प्रेशर देंगे, यहां पर दवाब आएगा, तो यहां से नावी को इस exercise के साथ साथ फिर से खीचना है, फिर से खीचना है, फिर से खीचना है, तो जब आप यह प्रेशर दे रहे हैं, तो यहां से पूरा प्रेशर दे रहे हैं, तो ये नावी के, ये जो हम दे रहे हैं, नावी के सीधी तरफ की सब्में से दे रहे हैं, और इसी ने निरो थरपिस्ट जानते होंगे, एक हमारा सूपरफास्ट का ट्रिप्मेंट है, तो हमने लेफ पैर में, यह राई साइड में नावी की तो लेफ पैर में हमने सूपरफास् तो अगर आपको नाभी की बहुत ज़्यादा गंभी समझा है तो अपने नजदी की नीरोथरपी से जरूर मिलिए वो आपकी जरूर मदद करेगा और अगर आप हमारे साथ जोड़ना चाहते हैं तो हैस्टेग नवल सर किसी भी सोशल मीडिया प्रेट्फमों के लिग दीजे हमारे साथ हमारे नंबर्स हमारी लोकेशन हमारे टाइमिंग सब आपको मिल जाएंगे हैस्टेग नवल सर नाभी के छ्फेतर में पेट की समश्चाओं के लिए एक मात इलाज है निरो घर्मारे निरोधर्पी में ब्पासकते है तो हमारे साथ जुड़िए, अपॉर्मेंट बुक करिए और अपनी समयसा का समधान करिए, हम आपके परिवार के लोगों को ही आपकी समयसा का समधान बता देंगे, सिखा देंगे, जिससे कि वो घर में आपका इलाज कर सकते हैं, तो पहली टेक्निक मैंने जो आपको उताई ये, तो ये, अपनी बोदेया में करी करने लाजक के लाज जो, हमारे साथ थाव्यसा काूंभर समधान अपका तो दीरे दीरे करकर 21 दिन लगाता करिए अगर बहुत ज़्यादा तक्लीफ है तो शुबह दुपएर साम करिए और खाली पेट करना है नहीं तो शुबह शुबह आप करिए बहुत अच्छी टेक्निक है इसे बहुत सारी लोगों को लाब मिला है आपको भी मिलेगा ऐसी उम